हाय एवरीवन, आज मैं आपके साथ शेयर करने वाली हूँ एक unique style saree draping tutorial, जो कि आप देख सकते हो इसमें जो लुक है वो थोड़ा सा बंगाली लुक आ रहा है, थोड़ा सा डिफरेंट लुक आ रहा है। तो ये किस तरह मैंने क्रिएट किया है चलिए देखते हैं। वीडियो अच्छी लगे तो लाइक ज़रूर करते रहना। तो वह ये साड़ी मैं आज फिर से लेके आई हूँ। पहले मैंने इस साड़ी के साथ एक ड्रेपिंग वीडियो बना चुकी हूँ जो कि आप लोगों को बहुत ज़्यादा पसंद आई थी। उसके व्यू मतलब काफ़ी अच्छे व्यू गए थे। तो मैं फिर से सेम साड़ी लेके आई हूँ। तो चलिए राउंड लगाना स्टार्ट करते हैं। तो हम जब राउंड लगाते हैं, अगर हमारी हाइट थोड़ी सी छोटी है या फिर हमने हील्स नहीं पहनी है तो इस तरीके से फोल्ड ज़रूर डाल लें। इससे हमारी जो कमर पे वैली फैट होता है, मतलब थोड़ा सा हमारा वैली फैट होता है, वो slim दिखता है। तो slim वगैरह देखने के लिए आप ये ट्रिक ज़रूर फॉलो करें, वरना कमर पे काफ़ी ज़्यादा इकट्ठी हो जाएगी। इससे हमारी लुक में फिनिशिंग भी नहीं आती है एंड हमारी वैली फैट भी थोड़ी ज़्यादा दिखती है। तो हम जो राउंड लगाएंगे बिल्कुल नीट एंड क्लीन तरीके से लगाएंगे। आप देख सकते हो कहीं पे भी लूज़ नहीं छोड़ेंगे। अब सेकंड स्टेप में हम आते हैं पल्लू बनाने पे। तो गाइस कोशिश करें कि जब भी आप ये ड्रेप करना चाहती हैं तो आपकी जो साड़ी है बॉर्डर वाली होनी चाहिए। तो इसके लिए हमें सेम बॉर्डर के साइज़ की ही प्लीट्स बनानी है। इस चीज़ का आपको बेहद ध्यान रखना है, अदरवाइज़ आपका लुक बिल्कुल भी अच्छा निकल के नहीं आएगा। बॉर्डर की वजह से ही इस लुक में चार चांद लगते हैं, इस चीज़ का आपको ध्यान रखना है। तो देखिए बॉर्डर के अकॉर्डिंग सेम हमने प्लीट्स बनाई हैं। अभी हम सारी प्लीट्स को अरेंज करेंगे और अपनी पल्लू लेंथ निकालेंगे। तो उसके लिए हमें क्या करना है, देखिए इस तरह से बॉर्डर को सबसे पहले फोल्ड करेंगे एंड बॉर्डर के सामने से ही सारी प्लीट्स को इस तरीके से अंदर की तरफ फैब्रिक को इंसर्ट करेंगे एंड उसके आगे से थोड़ा सा फैब्रिक उठाएंगे। यही स्टेप हम बार बार करेंगे। पहले फैब्रिक को अंदर की तरफ ले जाएंगे एंड उसके आगे से थोड़ा सा फैब्रिक फिर से उठाएंगे। यही स्टेप हम बार बार करते रहेंगे एंड हमारी जो पल्लू प्लीट्स हैं एंड पल्लू लेंथ है वो निकल के आ जाएगी। आप देख सकते हो कितनी प्यारी तरीके से निकल के आ गई है, बहुत ईजीली निकल जाती है। हमें जो बेस जो चाहिए होता है वो हम अपनी थाइस का लेंगे इस पल्लू को रखने के लिए, जैसे मैंने यहाँ पे लिया है। आप देख सकते हो पल्लू लेंथ कितने अच्छे से निकल के आ गई है। पर मैंने यहाँ पे हील्स नहीं पहनी है तो पल्लू लेंथ थोड़ी सी ज़्यादा हो गई थी, मैंने शॉर्ट करके यहाँ पे पिन लगा ली है। अब हम बैक पे जाके पिन लगाएंगे। पिन हम जो लगाएंगे हम उतना पीछे लगाएं जितना पीछे हमारा हाथ पहुँच सकता है, क्योंकि जब पल्लू पीछे की तरफ लगता है तो आगे की तरफ नहीं गिरता है। अगर आगे की तरफ नहीं गिरता है तो हमारा लुक अच्छा निकल के आता है। इसलिए रीज़न यही है जो सभी लोग कहते हैं कि पल्लू पीछे की तरफ लगाना चाहिए, टक करना चाहिए, वो इसीलिए। तो देखिए अभी हमारी 80% साड़ी कंप्लीट हो चुकी है ऑलमोस्ट। अभी हमें क्या करना है, इस तरह सारी प्लीट्स को एक बार और अरेंज करेंगे, क्योंकि इस साड़ी का जो फैब्रिक है थोड़ा सा कड़क टाइप वाला फैब्रिक है, तो ऐसी साड़ी में बार बार प्रेस करना थोड़ा सा ज़रूरी होता है। पहले हम सारी प्लीट्स को अरेंज करेंगे। ये हमारी अपर फ्रंट प्लीट्स हैं, इन्हें देखिए इस तरीके से अरेंज करना है जैसे मैंने आपको दिखाया। हाथ से थोड़ा सा प्रेस कर देंगे ताकि ये प्लीट्स अपनी जगह ख़राब ना हो, क्योंकि अभी हमें ये प्लीट्स खुल सकती हैं जब भी हम ये स्टेप करेंगे। अभी हमें बनानी है lower front pleats. Lower front pleats बनाने का मैंने आपको तरीका बता रखा है कि आप जब भी लोअर फ्रंट प्लीट्स सेट करती हैं तो आपकी साड़ी फ्लोर टच नहीं होनी चाहिए। फ्लोर टच होगी तो आपकी प्लीट्स नीचे तक बिल्कुल स्ट्रेट नहीं बैठेंगी, फिर नीचे से थोड़ा सा फोल्ड हो जाएंगी, तो आपको दो तीन स्टेप में बनानी पड़ेंगी। आप अक्सर नोटिस करोगे मैं हर एक प्लीट्स एक ही स्टेप में कंप्लीट कर लेती हूँ, तो इसका रीज़न यही है, मैं कोई बहुत ज़्यादा प्रोफेशनल नहीं हूँ, मैं वीडियो बनाते बनाते सीखी हूँ, बट ये चीज़ें मैं आपको जो भी ट्रिक्स बताती हूँ मेरी खुद की मतलब आजमाई हुई ट्रिक्स हैं, तो इसी वजह से मेरी वीडियो थोड़ी सी लंबी भी हो जाती है, क्योंकि मुझे डिटेल से समझाने के लिए थोड़ा सा बोलने के लिए टाइम चाहिए होता है, इसलिए। तो देखिए अभी हम अपनी लोअर फ्रंट प्लीट्स बना तो लिए मैंने, अभी इन्हें अरेंज किस तरह करना है वो मैं आपको बताती हूँ। जितना मैटर करता है फ्रंट से फिनिशिंग रहे आपकी प्लीट्स में, उतना ही बैक साइड से भी रहे, क्योंकि देखिए इस तरह सारी प्लीट्स को हाफ हाफ इंच की गैप की दूरी पे उठा लेंगे कंपेयर टू आगे वाली प्लीट्स। देखिए इस तरह से उठाएंगे, इससे क्या होगा आपकी प्लीट्स नीचे से एक लेवल में स्ट्रेट दिखेंगी, साथ ही साथ आपकी फॉल नहीं दिखेगी। फॉल नहीं दिखती है तो लुक जाहिर सी बात है काफ़ी ज़्यादा अच्छा निकल के आएगा। तो इसलिए पीछे से प्लीट्स को अरेंज करना काफ़ी ज़्यादा ज़रूरी है। अरेंज करने के बाद बिल्कुल सेंटर में हम टक करेंगे, पर उससे पहले मैं अपनी जो मेरी ऊपर वाली प्लीट्स है उसे इस तरीके से थोड़ा सा बढ़ाऊंगी। ये मैंने क्यों बढ़ाया है वो मैं आपको बहुत बार बता चुकी हूँ, क्योंकि जो राइट साइड फोल्ड पड़ता है वो छोटा पड़े या फिर ना पड़े, इस वजह से मैं बढ़ाती हूँ, क्योंकि राइट साइड वाला फोल्ड मुझे बहुत भद्दा लगता है पर्सनली। अगर आपको भी लगता है तो इस तरीके से प्लीट्स ज़रूर सेट करें, बट ये ट्रिक हर फैब्रिक वाली साड़ी में काम नहीं करती है। मेरी जैसे इस फैब्रिक वाली साड़ी में काम इतना ज़्यादा नहीं करेगी, फोल्ड जो है वो पड़ेगा, थोड़ा सा ही पड़ेगा। अब देखिए सारी प्लीट्स को अरेंज हमें किस तरह करना है फ्रंट में टक करने से पहले इस तरीके से बहुत थोड़ी थोड़ी गैप की दूरी पे सारी प्लीट्स को हम अरेंज करेंगे, फैलाएंगे मतलब। इससे हमारी प्लीट्स एक फ्लो में दिखती हैं जो कि बहुत सुंदर लगेंगी, इसलिए हम थोड़ा सा फैलाएंगे और बिल्कुल सेंटर में, बिल्कुल बेली बटन के सेंटर में टक करेंगे, देख सकते हैं आप। और यहाँ पे एक पिन लगा लेंगे, बट उससे पहले मैं सारी प्लेट्स को इस तरीके से अरेंज करूँगी। ये छोटा सा जो फोल्ड है ये मैं पीछे की तरफ ले जाऊँगी, बट अभी मैंने बस ऐसे ही टक करने के लिए रखा है। देख सकते हो मैंने किस तरह प्लीट्स अरेंज की हैं। अभी मैं यहाँ पे पिन लगा रही हूँ। तो देखिए अभी हमारा लोअर फ्रंट प्लीट्स का काम कंप्लीट हो चुका है, पल्लू का काम कंप्लीट हो चुका है। अभी हम आते हैं अपने अपर फ्रंट प्लीट्स पे। तो अपर फ्रंट प्लीट्स हमें किस तरह अरेंज करनी है वो मैं आपको दिखा देती हूँ। देखिए इस तरह से हर प्लीट्स को हमें उठाना है एंड एक के ऊपर एक रख के अच्छे से अरेंज करना है। अगर किसी प्लीट्स में अंदर की तरफ फोल्ड पड़ता है तो इस तरीके से हाथ से उसे अंदर की तरफ झटक दें ताकि वो अंदर से फैब्रिक स्ट्रेट हो जाए और हमारी फैब्रिक की जो सॉरी हमारी जो साड़ी है वो अंदर की तरफ सिकुड़ी हुई ना दिखे। सिकुड़ी हुई दिखेगी तो इतनी फिनिशिंग नहीं आएगी जितनी आनी चाहिए। तो देखिए कितनी अच्छी फिनिशिंग आई है।
आप चाहो तो इस लुक को ऐसे भी छोड़ सकते हो, पर रीज़न आपका जो ब्लाउज़ है वो थोड़ा सा क्रॉप टॉप या फिर attractive होना चाहिए, बट मेरा ऐसा नहीं था तो मैं इसलिए यहाँ पे पिन लगा रही हूँ। यहाँ पे पिन किस तरह लगाएंगे वो आप जान लीजिए, बहुत ही ज़्यादा आपके लिए हेल्पफुल रहने वाला है। देखिए हमें पिन इस तरह लगानी है जैसे मैं आपको वीडियो में दिखा रही हूँ। सबसे पहले आपको कहाँ टक करना है ये चीज़ आप मेज़र कर लें। उसके बाद देखिए बॉर्डर के अंदर से यहाँ से पिन लगाएं, थोड़ा सा आगे की तरफ झुक जाएं और पिन लगाएं। जब भी आप स्ट्रेट खड़े होंगे तो आपको बिल्कुल मतलब कोई भी देख के नहीं बता सकता ये पिन आपने लगाई कहाँ पे थी। इतनी सुंदर फिनिशिंग आती है। तो थोड़ा सा टाइम लगता है इसमें, क्योंकि मैं भी फर्स्ट टाइम लगा रही थी इस तरीके से पिन। ये सारी ट्रिक्स मैंने अपने दिमाग से निकाली हैं, मैं आपको बता दूं, तो इसलिए थोड़ा सा टाइम लगता है जब फर्स्ट टाइम कोई चीज़ करते हैं तो देखने में किस तरह होगी। तो फाइनली पिन लग चुकी है एंड जब भी मैं स्ट्रेट हुई हूँ आप देख सकते हो बिल्कुल एहसास ही नहीं हो रहा मैंने ये पिन लगाई कहाँ थी। ऐसा लग रहा है जैसे यहाँ पे स्टिच की हुई है मैंने। अभी थोड़ा सा हम अपने लुक में फिनिशिंग देंगे और एक वेस्ट बेल्ट के साथ अपने इस लुक को कंप्लीट करेंगे। लुक अच्छा लगा होगा इस तो लाइक ज़रूर करते जाना और अगर आप मेरे चैनल पर नए हो तो मेरे चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करें। मैं इसी तरह की saree draping video and requested video आप लोगों के साथ शेयर करती रहती हूँ। एंड गाइज मुझसे जितने लोगों ने भी रिक्वेस्ट की है saree draping की, तो उन सभी की रिक्वेस्ट पेंडिंग पड़ी है। मुझे अभी समय नहीं मिल पा रहा है because guys karwa chauth आ रहे हो, आप ये चीज़ समझ सकते हो। तो मैं जल्दी कोशिश करूँगी कि आप लोगों की रिक्वेस्ट जल्दी कंप्लीट करूँ। एंड थोड़ा सा वेट करें, वीडियो अच्छी लगे तो लाइक ज़रूर कर दें। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। आप देख सकते हो गाइस लुक कितना प्यारा निकल के आया है। मुझे ये लुक पर्सनली काफ़ी ज़्यादा पसंद आया, मुझे तो इतना पसंद आया, मैं सोच रही हूँ karwa chauth पे यही लुक करूँ दूसरी साड़ी के साथ। आप मुझे सजेस्ट करें करूँ या नहीं।